आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं crypto Market से जो Profit आप बनाना चाहते हो, Profit बनाने की एक ऐसी स्ट्रेटजी आपके साथ शेयर करना चाहते हैं जिसको आप फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली अगर आप हमेशा उस स्ट्रेटजी को फॉलो करेंगे तो आप हमेशा बेनिफिट के अंदर रहेंगे, क्योंकि ये स्ट्रेटजी ऐसी स्ट्रेटजी है जिसको हर कोई फॉलो करता है और ये स्ट्रेटजी आपको कहीं ज़्यादा बेनिफिट दिला सकती है। तो क्या है ये स्ट्रेटजी, इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन अगर आप crypto Market को आज देखेंगे तो crypto Market हमको एक फिर से डंप देखने को मिली है और जो 40 के लेवल, 40 का जो सपोर्ट था बिटकॉइन का, जिस पे बिटकॉइन ट्रेड कर रहा था, तो उससे भी नीचे जाता हुआ दिख गया। फिर से हमको 38 के लेवल दिख गए हैं बिटकॉइन के और 38,500 का जो लेवल है बिटकॉइन ने हमको दिखा दिया आज। इथीरियम अगर आप देखेंगे 2900 पे इथीरियम ट्रेड कर रहा है। Binance कॉइन देखेंगे 400 डॉलर से नीचे आ चुका है Binance कॉइन भी। ये कुछ फ्लक्चुएशंस चल रहे हैं crypto Market के। अगर आप यहाँ पे सिचुएशन देखें तो एक डाउन की सिचुएशन है, डिप में आ गए सभी कॉइन्स, जितनी भी अच्छी करेंसीज हैं टॉप 10 में हो, टॉप 20 में हो, सभी करेंसीज 5 टू 6% डाउन है, 7% तक भी डाउन गई है। तो ऐसे में करना क्या है, अब यहाँ पे डिप भी है crypto Market के अंदर और जो हम स्ट्रेटजी आपके साथ शेयर करने वाले हैं वो स्ट्रेटजी भी ऐसी स्ट्रेटजी है जिसको अगर आप फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आप एक अच्छे बेनिफिट में हमेशा ही रहेंगे। और ये हम पहले भी शेयर कर चुके हैं, लेकिन बहुत सारे लोग नए cryptocurrency के अंदर आए हैं जिनको इस स्ट्रेटजी के बारे में नहीं पता है। तो ये स्ट्रेटजी है बाय the dip. मतलब डिप क्या होता है, जब cryptocurrency प्राइस, cryptocurrency का जो प्राइस है वो नीचे की तरफ आता है और अच्छा खासा डाउन आता है। मान लो कोई कॉइन 10 रुपीस पे ट्रेड कर रहा था, अगर उस कॉइन के प्राइस आ चुके हैं 7 रुपीज, एट रुपीज पे, तो एक अच्छा डिप का मौका है। और अगर आप उस कॉइन को काफी टाइम से फॉलो कर रहे हैं, आप समझते हैं उन कॉइन, उस कॉइन के अंदर क्या कुछ फ्लक्चुएशंस हो रहे हैं, अगर आप मार्केट की समझ रखते हैं तो एक सबसे बड़ी स्ट्रेटजी यही है कि जितना आप डिप में बाय करेंगे। आजकल बहुत सारे लोग कॉइन्स खरीदना चाहते हैं, ठीक है, cryptocurrency को खरीदना चाहते हैं, लेकिन वो ऐसी cryptocurrency भी खरीदते हैं फोमो के चक्कर में, फियर ऑफ मिसिंग आउट, जिसके बारे में हम बात कर चुके हैं। ऐसी करेंसी भी खरीदते हैं जो अपने हाई पे चल रही होती है, मतलब जिसने अच्छा रिटर्न दे दिया है, ऊपर टॉप पे चल रही है, उस करेंसी में एंट्री ले लेते हैं। जब इतनी टॉप पे आप उस करेंसी के अंदर एंट्री लेंगे तो वहां से प्राइस ड्रॉप होना स्टार्ट हो जाता है। तो यही एक सबसे बड़ा गलती होती है। और ये करेंसी खरीदने का सही टाइम क्या होता है और एक सही स्ट्रेटजी क्या होती है। आप कोई भी कॉइन खरीदना चाहते हो, अगर वो अच्छा पंप कर रहा है, अच्छा ऊपर जा चुका है, तो मैं आपको ये करूंगा आप अवॉइड करो, उस कॉइन पे फोकस रखो, वो कॉइन डाउन भी ज़रूर आएगा और जब भी वो डिप में आएगा आपको अच्छा प्राइस डिप में देखने को मिलेगा और जब अच्छे प्राइस पे डिप में वो आ जाएगा तब आप उस कॉइन में एंट्री लो। तो कॉइन को खरीदने का बेनिफिट तभी है जब आप उस कॉइन को डिप में लें। जितना ज़्यादा आप डिप में लेंगे और जितना ज़्यादा आप होल्ड करेंगे तो उस कॉइन से आपको अच्छे बेनिफिट मिलेंगे। तो बिल्कुल जब भी आप कोई कॉइन खरीदने की मतलब आ, सोच रहे हो कि मुझे ये कॉइन खरीदना है तो रुक जाओ, थोड़ा वेट कर लो। जब तक वो कॉइन डाउन नहीं आता, उसके प्राइस थोड़े डाउन नहीं हो जाते, तब तक आप उस कॉइन को मत खरीदो, क्योंकि वो डाउन में भी देखने को मिलेगा। अगर अच्छा पंप कर रहा है तो डाउन भी जाएगा। और अगर आप मार्केट को समझते हो कि उसके प्राइस क्या कुछ चल रहे हैं पिछले कुछ टाइम से, तो आप खुद अपना डिसीजन ले सकते हो कि कॉइन मुझे अच्छे प्राइस में मिल रहा है, मैं ले सकता हूँ, ठीक है। अगर आप समझते हो मार्केट को, सारे कॉइन्स के आपको पता है क्या कुछ फ्लक्चुएशंस हो रहे हैं, तो ये एक स्ट्रेटजी अगर आप अपनाएंगे, डिप के अंदर बाय करना स्टार्ट करेंगे, जितना आप डिप में खरीदोगे उतना बेनिफिट होगा। इसके साथ एक स्ट्रेटजी और शेयर कर देते हैं, वो है स्टेकिंग की। स्टेकिंग आप कर सकते हैं। मान लीजिए आपने जो भी कॉइन खरीद रखे हैं, कोई आपने कॉइन खरीद रखा है, उसके अंदर फ्लक्चुएशंस नहीं हो रहे हैं और आपको लग रहा है कि आने वाले कुछ टाइम के अंदर भी फ्लक्चुएशंस नहीं होंगे, ठीक है, तो आप स्टेकिंग कर सकते हैं। स्टेक पे लगा सकते हैं उस कॉइन को 10 डेज के लिए, 20 के लिए, 30 डेज के लिए, जो टाइम पीरियड आप सिलेक्ट करना चाहते हैं उस पर लगा सकते हैं स्टेकिंग पे। स्टेकिंग पे आपको रिवॉर्ड मिलते हैं और स्टेकिंग करके भी आप बहुत अच्छा रिवॉर्ड जो है जनरेट कर सकते हो। ये भी एक स्ट्रेटजी बहुत अच्छी है कि जिस कॉइन में आपको फ्लक्चुएशंस नहीं हो रहे उस कॉइन को आपने होल्ड तो किया हुआ है, लेकिन आप उसको स्टेकिंग पे रखेंगे तो वहां पे आपके कॉइन्स और बढ़ेंगे, ठीक है, तो इससे भी आपको बेनिफिट होगा। ये कुछ चीज़ें हैं crypto Market से Profit बनाने के लिए। Profit बनाना है तो डिप में बाय करना सीखो, डिप में ही बाय करना चाहिए जब भी कोई कॉइन आप खरीदना चाह रहे हो। तो I hope इस वीडियो में आप सारी चीज़ें समझ गए होंगे। बाकी जो अपडेट रहेगा टेलीग्राम पे भी आपको मिलता रहता है, जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट रहता है, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में आप ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।